Hello dear students, आज हम टेक्सटाइल पर बेस्ड कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए हैं, जिसमें सेलेक्टेड क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं जो ऑलरेडी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो आइए एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करना शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, सूती कपड़े की सिकुड़न दूर करने के लिए कौन सी प्रक्रिया की जाती है? ऑप्शन ए में है फेल्टिंग, ऑप्शन बी में है मर्सराइजिंग, ऑप्शन सी में है सनफोराइजिंग सनफोराइजेशन, ऑप्शन डी में है निस्पीडन। तो सूती वस्त्र के सिकुड़न को दूर करने के लिए जो प्रक्रिया की जाती है वह होती है मर्सराइजिंग। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो हमारा है मर्सराइजिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कॉटन शब्द अरबी भाषा के क्यूटोन से लिया गया है, जिसका अर्थ है, मतलब क्यूटोन का क्या अर्थ होता है? तो ऑप्शन में है, ऑप्शन ए में है एक बीज वाला पौधा, ऑप्शन बी में है खेती करने योग्य पौधा, ऑप्शन सी में है एक वानस्पतिक पौधा, ऑप्शन डी में है जीते हुए प्रदेश में पाया गया पौधा। तो इसका जो सही आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर डी, जीते हुए प्रदेश में पाया गया पौधा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लिनन कहां से प्राप्त किया जाता है? ऑप्शन ए में है कपास, ऑप्शन बी में है फ्लैक्स, ऑप्शन सी में है रबड़, ऑप्शन डी में है ऊन। तो जो लिनन होता है यह फ्लैक्स नामक पौधे से प्राप्त होता है। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, क्योंकि फ्लैक्स का पौधा जो होता है उसके तने से लिनन का रेशा प्राप्त किया जाता है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कपास के रेशे के उत्पादन का सही क्रम दीजिए। मतलब कपास के रेशे की जो प्रोसेसिंग होती है उसके उत्पादन की, उसको सीक्वेंस में लगाना है। तो इसमें देखते हैं, पहले नंबर पे है कंघी करना, दूसरे पे है खेती करना, तीसरे पे है खोलना, आपस में मिलाना, चौथे में है बिनौले निकालना और गांठ बांधना, और पांचवें में है कताई करना, छठवें में है पूनी बनाना और सातवें में है धुनना। कंघी करना को कहते हैं इंग्लिश में कार्डिंग, कॉम्बिंग, इसको कॉम्बिंग कहते हैं। कंघी करना को, इसको भी देख लीजिएगा, इसकी इंग्लिश भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कंघी करना को कहते हैं कॉम्बिंग, खेती करना हार्वेस्टिंग, और खोलना, आपस में मिलाना, इसको ब्लेंडिंग, ओपनिंग एंड ब्लेंडिंग कहते हैं, ओपनिंग एंड ब्लेंडिंग। और बिनौले निकालना या गांठ बांधना, इसको बेलिंग बोलते हैं, इसको बेलिंग कहते हैं।
नमस्कार भाई, क्या खबर है?
इसके बाद है कताई करना। कताई करना जिसको हम बोलते हैं स्पिनिंग, कताई करने को हम स्पिनिंग कहते हैं।
पढ़ाई कैसे चल रही जोरदार?
इसके बाद पूनी बनाना, पूनी बनाने को हम सिल्वरिंग कहते हैं। इसके बाद धुनना है, धुनना को हम कार्डिंग कहते हैं। तो इन सारी प्रोसेस को हमको सीक्वेंस में करना है, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले आ जाएगा हार्वेस्टिंग, खेती करना, यह आ जाएगा पहले नंबर पे। और खेती करने के बाद क्या होता है फिर फिर उसके बाद आ जाएगा पहले नंबर पे ये रहेगा हार्वेस्टिंग, खेती करना। दूसरे नंबर पे आ जाएगा बिनौले निकालना। इसके बाद आ जाएगा खोलना और आपस में मिलाना, ये तीसरे नंबर पे आ जाएगा। और चौथे नंबर पे आ जाएगा हमारा कताई करना, ठीक है। तो इसके बाद जो है धुनना, कार्डिंग आता है, उसके बाद कताई करना, तो तीन हमारा हो गया। चौथे पे आ जाएगा धुनना, फिर उसके बाद आएगा पांचवें पे कंघी करना, छठे पे फिर आ जाएगा हमारा
उतना ही पढ़ाई इसका इंतजार
पूनी बनाना, ठीक है। ये छठे पे आ जाएगा पूनी बनाना। और इसके बाद सबसे लास्ट में जो आएगा सातवें नंबर पे, वो हमारा आ जाएगा स्पिनिंग, कताई करना। कताई करना, उसके बाद धागा बनता है, तो सबसे लास्ट जो प्रक्रिया आएगी सातवें पे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
चाय पिए
पहले दूसरा रहेगा, फिर चौथा रहेगा, फिर तीसरा, फिर सातवां, फिर पहला, फिर छठा, फिर पांचवा। इसका सीक्वेंस जरूर देख लीजिएगा, ये बार बार एग्जाम में पूछे गए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में है लिनन यानी फ्लैक्स का क्रॉस सेक्शन दर्शाता है, मतलब लिनन का जो हमारा रेशा होता है या तंतु होता है उसको क्रॉस सेक्शन में काटने पर वह किस प्रकार से दिखता है। ऑप्शन ए में है बहुकोण, ऑप्शन बी में है अंडाकार, ऑप्शन सी में है त्रिकोण, ऑप्शन डी में है रिबन के आकार का। तो जो क्रॉस सेक्शन होता है लिनन का, यह बहुकोण दिखता है। कैसा दिखता है? यह बहुकोण दिखता है या पंचकोण दिखता है। तो इसको इसके लिए हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
किस उत्पाद के लिए ओटाई की आवश्यकता होती है? ओटाई को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इसको गिनिंग कहते हैं। तो किसमें गिनिंग की प्रक्रिया होती है? ऑप्शन ए में है नायलॉन, ऑप्शन बी में है रुई, ऑप्शन सी में है रेशम, ऑप्शन डी में है उपर्युक्त सभी। तो ओटाई की प्रक्रिया या गिनिंग की प्रक्रिया जो होती है वह रुई में होती है, जिसको हम कॉटन बोलते हैं। कॉटन में जो रुई होता है, रेशा होता है, उसमें बिनौले होते हैं। तो बिनौलों को रेशों से अलग करने की प्रक्रिया ही क्या कहलाती है? ओटाई या गिनिंग कहलाती है। इसलिए हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सा तने से प्राप्त होने वाला रेशा है? ऑप्शन ए में है कपास, ऑप्शन बी में है रेशम, ऑप्शन सी में है लिनन, ऑप्शन डी में है रेयान। ये रेयान रहेगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा लिनन। ठीक है, तने से जो प्राप्त होने वाला रेशा है वो लिनन है। और किस पौधे से प्राप्त होता है? यह फ्लैक्स नामक पौधे से प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लिनन द्वारा निर्मित महीन बुना हुआ कपड़ा है, मतलब जो लिनन के रेशे से महीन बुना हुआ कपड़ा वो क्या कौन सा है? ऑप्शन ए में है कैमो, ऑप्शन बी में है साटिन, ऑप्शन सी में है कैश्मीर, ऑप्शन डी में है कनोपी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा साटिन, ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि लीलन द्वारा जो महीन बुना हुआ कपड़ा होता है वो कहलाता है साटिन। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, फ्लैक्स के पौधे से क्या प्राप्त करने के लिए रिपलिंग की जाती है? मतलब फ्लैक्स नामक पौधे से क्या प्राप्त करने के लिए रिपलिंग की जाती है? ऑप्शन ए में है बीज, ऑप्शन बी में है तना, ऑप्शन सी में है पौधा, ऑप्शन डी में है लीलन। तो फ्लैक्स से हमें लीलन रेशे की प्राप्ति होती है और लीलन का रेशा ही प्राप्त करने के लिए जो फ्लैक्स का पौधा होता है उसके तने की रिपलिंग की जाती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लीलन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूती कपड़े की प्रोसेसिंग का अनुक्रम बताइए। ठीक है, तो इसमें भी जो प्रोसेसिंग होती है कि सूती कपड़ा कैसे बनता है उसको क्रम से लगाना है। इसमें आ, पहले नंबर पे है सिंजिंग, दूसरे पे है प्रिंटिंग, तीसरे पे है ब्लीचिंग, चौथे पे है स्काउरिंग और पांचवें पे है क्योरिंग एवं हीट सेटिंग और छठे पे है डिजाइनिंग। तो इसमें क्या होता है, इसमें हमारा जो सही आंसर होगा, इसको पहले हम क्रम से कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें आता है सिंजिंग। क्या आता है इसमें? सिंजिंग आता है सबसे पहले। उसके बाद हमारा आएगा डिजाइनिंग। सिंजिंग के बाद आता है डिजाइनिंग, और डिजाइनिंग के बाद फिर हमारा आएगा स्काउरिंग। स्काउरिंग स्काउरिंग के बाद जो प्रोसेस आता है वह ब्लीचिंग आता है, ब्लीचिंग। और ब्लीचिंग के बाद जो हमारी प्रक्रिया आती है वह प्रिंटिंग आती है। कौन सी आती है? प्रिंटिंग। और प्रिंटिंग के बाद फिर क्योरिंग एवं हीट सेटिंग, क्योरिंग एवं हीट सेटिंग, हीट सेटिंग ये हमारी लास्ट परिसज्जा हो गई। जैसे चुन्नट वगैरह देके उसको हीट सेट कर दिया जाता है जिससे सिकुड़न कम आती है। तो इसमें जो सही आंसर हो जाएगा इस क्रम से वो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। सूची एक को सूची दो से के साथ सुमेलित करें। सूची ए में है, पहले में है कपास और उसके सामने है पादप तना, फिर अनानास है, उसके सामने है बीज के रोए, फिर लीलन है, उसके सामने है पादप पत्ता, फिर नारियल की जटा, ये फलों का छिलका। तो इसको अगर मिलाएंगे तो कपास की अगर बात करेंगे तो ये चला जाएगा दो में, क्योंकि यह बीज का रोया होता है। इसके बाद अनानास ये थर्ड में चला जाएगा, ये पादप पत्ता होता है क्योंकि पौधे के पत्ते से अनानास का रेशा बनता है। इसके बाद लीलन की बात करें तो यह तना है, पादप तना है, और नारियल की जो जटा होती है ये फल का छिलका होता है। तो इस तरह से जो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित तंतु में से कौन सा तत्व पौधे के पत्ते से प्राप्त किया जाता है? ऑप्शन ए में है पिन्ना, ऑप्शन बी में है कोयार, ऑप्शन सी में है लीलन, ऑप्शन डी में है कैपक। तो कौन सा इनमें है निम्नलिखित तंतु में से कौन सा तत्व पौधे के पत्ते से प्राप्त किया जाता है? तो जो पौधे से के पत्ते से प्राप्त किया जाता है वो होता है पिन्ना। शीशल और पिन्ना ये दोनों होते हैं जो पौधे के पत्तियों से प्राप्त किए जाते हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा क्योंकि पिन्ना, पिन्ना के साथ एक और नाम है शीशल, ये दोनों पौधे के पत्तियों से रेशे के रूप में प्राप्त किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन से पुनर्विकसित सेलुलोजिक तंतु हैं? ऑप्शन ए में रेयान, ऑप्शन बी में है नायलॉन, ऑप्शन सी में है अल्पाका, ऑप्शन डी में है एजलोन। तो जो पुनर्विकसित सेलुलोजिक तंतु हैं उसमें हमारा आता है रेयान, तो इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अनानास के पौधे के किस भाग को कपड़े बनाने की प्रक्रिया में इस्तेमाल किया जाता है? ऑप्शन ए में है जड़, ऑप्शन बी में है तना, ऑप्शन सी में है फूल, ऑप्शन डी में है पत्ती। तो जो अनानास होता है, तो अनानास का जो पत्ती होता है उसका प्रयोग हम वस्त्र बनाने या कपड़ा बनाने में ही किया जाता है, तो इसलिए हमारा इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पत्ती। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जूट तंतु को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए में है चांदी का तंतु, ऑप्शन बी में है ताम्र तंतु, ऑप्शन सी में है एल्यूमिनियम तंतु, ऑप्शन डी में है स्वर्ण तंतु। तो जूट का जो तंतु होता है उसको हम बोलते हैं स्वर्ण तंतु, इसलिए हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लीलन वस्त्र पर प्रक्रियाकरण की सही अनुक्रम बताइए। जैसे अभी तक हम कपास पे देखे, अब लीलन पे देखना है। इसमें पहले नंबर में है सुखाना और स्वच्छ करना, उसके बाद है बुआई एवं कटाई, फिर उसके बाद है तोड़ तथा पीट कर तंतु को अलग करना, चौथे में है कंघी द्वारा सीधा करना, पांचवे में है कताई बुनाई परिसज्जा। तो इसमें क्या है, सबसे पहले इसमें क्या होगा, सबसे पहले बुआई और कटाई होगी, क्योंकि सबसे पहले जो फ्लैक्स या जिससे लीलन हमें मिलता है उसकी बुआई या खेती की जाती है। तो नंबर एक पे हो जाएगा बुआई और कटाई, उसके बाद सुखाना और स्वच्छ करना, फिर उसके बाद जो है हम जैसे लीलन के रेशे को तोड़कर उसको सुखाएंगे, फिर स्वच्छ करेंगे। तीसरे नंबर पर आ जाएगा तंतु को, उससे रेशे को अलग करेंगे पीट पीट कर, बीटलिंग प्रोसेस, जिसको पीट कर तंतु को अलग करना उसको बीटलिंग बोलते हैं। बीटलिंग बीटलिंग प्रक्रिया द्वारा उसको अलग किया जाता है, बीटलिंग, इसको ध्यान दीजिएगा। इसके बाद कंघी द्वारा सीधा किया जाता है, कॉम्बिंग प्रक्रिया की जाती है, उसके बाद कताई बुनाई, फिर सबसे लास्ट में परिसज्जा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, लीलन है, ऑप्शन ए में है सिंथेटिक फाइबर, ऑप्शन बी में है प्राकृतिक फाइबर, ऑप्शन सी में है मानव निर्मित सेलुलोजिक फाइबर, ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। तो लीलन जो हमारा है यह एक प्राकृतिक फाइबर है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस तंतु में ताप व उबलने को सहन करने की क्षमता होती है? मतलब कौन सा ऐसा तंतु होता है जिसको पानी में उबाल दे तो भी वह नष्ट नहीं होता है, गलता नहीं है। ऑप्शन ए में है रेशम, ऑप्शन बी में है जूट, ऑप्शन सी में है कपास, ऑप्शन डी में है ऊन। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी कपास। कपा कपास में सबसे ज्यादा, सबसे अधिक ताप सहन करने की क्षमता होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कपास को साफ करने की विधि क्या कहलाती है? तो कपास को जो साफ करने की विधि, इसमें ऑप्शन है ए में है गिनिंग, बी में है कॉम्बिंग, सी में है बेलिंग, ऑप्शन डी में है पिकिंग। तो इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गिनिंग। जब बीज को हम रेशों से अलग करते हैं या रेशों को साफ करते हैं, उसी प्रक्रिया को हम बोलते हैं गिनिंग। अगला जो हमारा क्वेश्चन है, जूट एक है। ऑप्शन ए में है रासायनिक रेशा है, ऑप्शन बी में है तने का रेशा है, ऑप्शन सी में है कोए का रेशा है, ऑप्शन डी में है जांतव रेशा है। तो जूट कैसा रेशा है? जूट एक तने का रेशा है। तो हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोए से बीज अलग करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो कोए से बीज अलग करने की प्रक्रिया, कोए से बीज अलग करने की प्रक्रिया कहलाती है गिनिंग। ठीक है, इसको गिनिंग कहते हैं। इसके बाद अगला हम देखते हैं, क्रॉस लिंकेज व साइड चेन अधिकांशतः पाया जाता है। ऑप्शन ए मानव निर्मित रेशा में, ऑप्शन बी कपास व लिनन में, ऑप्शन सी प्रोटीन रेशो में, ऑप्शन डी इलास्टोमेरिक रेशो में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, cross linkage और साइड चेन जो होता है वह कपास और लिनन के रेशो में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूती वस्त्र तैयार होता है। ऑप्शन ए में है भेड़ों से, ऑप्शन बी में है कपास से, ऑप्शन सी में है रासायनिक पदार्थ से, ऑप्शन डी में है रेशम कीटों से। तो इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कपास से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्टेपल तंतु का उदाहरण है। ऑप्शन ए में है जूट, ऑप्शन बी में है रेशम, ऑप्शन सी में है डेक्रान, ऑप्शन डी में है नायलॉन। तो जो स्टेपल तंतु की बात करते हैं तो ऐसे तंतु होते हैं जो छोटे होते हैं, लंबाई जिनकी कम होती है, जिनका मेजरमेंट इंच में किया जाता है। तो इसमें आ जाएगा हमारा सही आंसर हो जाएगा जूट, ऑप्शन ए जूट। बाकी रेशम, डेक्रान, नायलॉन ये सब फिलामेंट के अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक आर्द्रता अवशोषक का गुण होता है सूती रेशों में, ऑप्शन बी ऊनी रेशों में, ऑप्शन सी रेयान में, ऑप्शन डी रेशम रेशों में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सूती रेशों में। सबसे अधिक जो आर्द्रता अवशोषण करने की क्षमता होती है वह सूती रेशों में होती है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, बीज वाला तंतु कौन सा है? तो ऑप्शन ए में है लिनन, ऑप्शन बी में है कपास, ऑप्शन सी में है जूट, ऑप्शन डी में है हेम्प। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कपास। बीज वाला तंतु जो बीज से हमें रेशा मिलता है वो सिर्फ कपास का मिलता है। अगला देखते हैं, प्राकृतिक तंतु है। ऑप्शन ए में है कपास, ऑप्शन बी में है पॉलिएस्टर, ऑप्शन सी में है रेयान, ऑप्शन डी में है नायलॉन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कपास, क्योंकि कपास एक प्राकृतिक तंतु है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कपड़ा तौलिए के लिए उपयुक्त होता है? तो ऑप्शन ए में है सूती, ऑप्शन बी में है नायलॉन, ऑप्शन सी में है टेरिलीन, ऑप्शन डी में है डेक्रान। तो तौलिए के लिए वही कपड़ा उपयुक्त होगा जो ज्यादा से ज्यादा पानी को सोखता होगा। तो कौन सा कपड़ा सबसे ज्यादा पानी एब्जॉर्ब करता है या सोखता है? तो वो सूती कपड़ा होता है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, क्षार से किन वस्तुओं को हानि नहीं पहुंचती है? ऑप्शन ए यहाँ वस्त्र रहेगा, किन वस्त्रों को? तो ऑप्शन ए में है रेशमी वस्त्र, ऑप्शन बी में है सूती वस्त्र, ऑप्शन सी में है नायलॉन वस्त्र, ऑप्शन डी में है टेरिकॉट वस्त्र। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सूती वस्त्र। सूती वस्त्रों को क्षार से कोई प्रभाव नहीं पड़ता, क्षार उनके लिए हानिकारक नहीं होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पसीना सोखने की सबसे अधिक क्षमता होती है टेरिकाट वस्त्र में, ऑप्शन बी है सूती वस्त्र में, ऑप्शन डी है सी है नायलॉन वस्त्र में, ऑप्शन डी में है रेशमी वस्त्र। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी सूती वस्त्र। सबसे ज्यादा पसीना सोखने या पानी सोखने की बात करें तो सूती वस्त्रों में ही यह क्वालिटी होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कपास का मुख्य अवयव है? Option A fibroin, option B keratin, option C cellulose, option D polymer. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सेलुलोज। कपास का जो मुख्य प्रधान तत्व होता है वह सेलुलोज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूती वस्त्र को पारदर्शी तथा कड़ा करने के लिए किससे क्रिया कराई जाती है? ऑप्शन ए में है कास्टिक सोडा से, ऑप्शन बी में है सल्फ्यूरिक अम्ल से, ऑप्शन सी में है सोडियम परबोरेट से, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो सूती वस्त्र होता है उसको पारदर्शी और कड़ा करने के लिए सल्फ्यूरिक अम्ल से क्रिया कराई जाती है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, सल्फ्यूरिक अम्ल यानी H two S O four. इसका फॉर्मूला भी याद रखिएगा। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? इसमें हमें सुमेलित युग्म का पता लगाना है, तो ऑप्शन ए में है रेशम, रेशम मानवकृत रेशा है, तो ये गलत है क्योंकि रेशम मानवकृत रेशा नहीं है, रेशम प्राकृतिक रेशा है, नेचुरल।
ऑप्शन बी में है रेयान, रेयान प्राकृतिक रेशा है, तो ये भी गलत है क्योंकि रेयान मानव मेड मतलब ह्यूमन मेड एक रेशा है, यह प्राकृतिक रेशा नहीं है। अगला नेक्स्ट है लीलन, लीलन एक वानस्पतिक रेशा है, तो ये सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा क्योंकि लीलन एक वनस्पतिक रेशा है। लास्ट में है डी ऊन, ऊन एक धात्विक रेशा, तो ऊन धात्विक रेशा नहीं नहीं है, ऊन एक प्राकृतिक रेशा हम कह सकते हैं प्रोटीन रेशा है। तो धात्विक रेशा में हमारा आ जाता है एस्बेस्टस, सोना चांदी, ये सब आ जाते हैं, तो इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लीलन, यही जोड़ा केवल एक सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, काट्स ऊल किसको मिलाकर तैयार किया जाता है? ऑप्शन ए में है कच्चा ऊन, ऑप्शन बी में है कपास तथा धागा, ऑप्शन सी में है सूती तथा ऊनी, ऑप्शन डी में है केवल ऊन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कॉट्स ऊल बनाया जाता है वो सूती और ऊनी मतलब कॉटन और ऊल दोनों को मिलाकर बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कपास तंतु अनुप्रस्थ काट में दिखाई देता है, तो कपास तंतु अनुप्रस्थ काट में कैसा? ऑप्शन ए में है गोलाकार, ऑप्शन बी में है आयताकार, ऑप्शन सी में है चौड़ा, ऑप्शन डी में है लंबा। तो कपास का जब अनुप्रस्थ काट हम देखते हैं तो यह लंबा दिखाई देता है। कैसा दिखाई देता है? लंबा, तो इसमें डी ऑप्शन सही हो जाएगा। लेकिन अगर यही कपास के अनुदैर्ध्य काट की बात करें, कपास के अनुदैर्ध्य काट को हम देखें तो यह बलखाते रिबन के जैसा दिखाई देता है। कैसा दिखाई देता है? बलखाते रिबन या फीता जिसको बोलते हैं, रिबन के जैसा दिखाई देता है। तो ये चीज आप ध्यान दीजिएगा कि अगर क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो क्वेश्चन में अनुप्रस्थ पूछ रहा है या अनुदैर्ध्य पूछ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कपास उत्पादन में सर्वोच्च स्थान प्राप्त करने वाला देश कौन सा है? तो उत्पादन की जब बात हो रही है तो उसमें अमेरिका होगा, ठीक है। ऑप्शन देख लेते हैं, पहले ऑप्शन में है भारत, दूसरे में है अमेरिका, तीसरे में इंग्लैंड, चौथे में चीन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अमेरिका। उत्पादन में जो पहले स्थान पर है अमेरिका। अगर रेशम, कपास की जगह रेशम की बात करते तो हमारा चीन सही होता। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा प्रोटीन फाइबर नहीं है? ऑप्शन ए में है मोहेर, ऑप्शन बी में है काश्मीरी ऊल, ऑप्शन सी में है लिनन, ऑप्शन डी में है ऊन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लिनन, क्योंकि लिनन जो होता है यह सेलुलोजिक फाइबर होता है, ना कि प्रोटीन फाइबर। और बाकी सब कैसे हैं? बाकी सब प्रोटीन फाइबर हैं। तो आज हमारा इतना ही क्वेश्चन था। हमें आशा है कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर कोई दिक्कत होगी तो उसको आप लोग कमेंट में पूछिएगा, हम जरूर बताएंगे। अब नेक्स्ट क्लास के साथ फिर से आएंगे। आज इतना ही, धन्यवाद।